हेलो नमस्कार दोस्तों तो स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पे दोस्तों कि आप एक अच्छा सा हेंड ब्लेंडर खईदने की सोच रहे हैं तो दोस्तों आप एक बिल्कुल सभी वीडियो पे आये हैं आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने पाला हूँ दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्टी कि प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए इससे हमारी बहुत ज्यादा हेल्प होगी तो चलिए दोस्तों अब वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं टॉप फाइफ बेस्ट एलेक्ट्रिक हैंड ब्लेंडर इन इंडिया दोस्तों नमबर पांच पे है और पैट का हैंड ब्लेंडर इसकी जो मोटर है उसकी पावर है 250 वाट दोस्तों एक बात हमेशा ध्यान रखना कि जो मोटर पावर होती है जितनी ज्यादा होगी उतना ही ज्यादा पावर्फुल आपका हैंड ब्लेंडर होगा और दोस्तों इसकी जो आर्पियम है वो है 18,000 तो दोस्तों जितनी ज्यादा आर्पियम होगी उतना ही ज्यादा जो इसकी ब्लेड है वो रोटेट करेगी और आपका जो हैंड ब्लेंडर है वो फास्ट बनेगा तो य इससे कि दोस्तों क्या होता है कि आप इस hand blender को अपने दिवार पे भी टांग सकते हैं वो स्वाल मांट के अंदर इसके उपर और पैट आपको देता है एक साल की वारेंटी और दोस्तों बात करें इसकी प्राइस ही तो इसका जो प्राइस है वो है अरूंड 750 रुबे के आसप नंबर चार पर है फिलिप्स का हैंड ब्लेंडर इसके अंदर आपको 250 वाट की मोटर देखने को मिल जाती है और दोस्तों इसकी जो आर्पियम है वो है 18,000 इसकी बॉड़ी बनी हुई है प्लास्टिक मेटीरियल से जो काफी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक है लेकिन आपको एक वाल माउंट देखने को मिल जाता है और दोस्तों इस हैंड ब्लेंडर के साथ आपको दो एक्स्ट्रा ब्लेट्स भी देखने को मिल जाती है जो कि विस्किंग और विपिंग में आपके काम आने वाली है दोस्तों इसके पर आपको फिलिप्स देता है दो साल की warranty और बात करने इसके price के तो इसका जो price है वो है around 1500 रुपे के आसपास दोस्तों यह थोड़ा सा expensive hand blender है लेकिन जो इसकी quality है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है इसके अंदर आपको सबसे अच्छा जो feature मिलता है वो मिलता है दोस्तों इसके जो rod है जिसके अंदर blade attach है उसको आप detach कर सकते हैं इस blender से मतलब जो motor है वो अलग हो जाएगी और नीचे की rod अलग हो जाएगी जिसे की दोस्तों आपको इसको clean करने में काफी ज़दा आसानी होने इसके price की तो इसके जो price है वो है around 1400 रुपए के आसपास दोस्तों नमबर दो पर है kent का hand blender इसके अंदर आपको 400 watt की motor मिल जाती है और दोस्तों इसके जो rpm है वो है 20,000 इसके अंदर आपको stainless steel से बनी हुई ये body मिल जाती है जो कि एक काफी अच्छी बात है और दोस्तों इस अगर सबसे जो चीज है वो है इसके अंदर आपको variable speed control मिल जाता है मतलब दोस्तों इसकी जो speed है आप उसको अपने हिसाब से set कर सकते हैं अगर आपको कम speed पर चलाना है तो आप इसको slow भी चला सकते हो और अगर आपको इसको fast चलाना है तो आप fast भी चला सकते हैं इसके motor power देखने को मिलती है 1000 watt की दोस्तों यह काफी ज्यादा powerful hand blender है जिससे कि आपको अगर इससे काफी ज्यादा hard चीज़े grind करनी है या फिर blend करनी है उसमें आपको काफी help करेगा जैसे कि अगर आपको सूखे मसाले वगर इससे peace नहीं तो यह powerful motor उसमें काम आएगी दोस्तों इ इसके अंदर आपको alloy steel की body देखने को मिल जाती है इसके अंदर आपको stainless steel की blades मिल जाती है और दोस्तों इसमें आपको detachable shaft मिलती है जिससे की जो नीचे का part है इस blender का उसको आप अलग करके आराम से wash कर सकते हैं इसके अंदर आपको 13 variable speed मिल जाती है तो दोस्तों आप इसको 13 अलग अलग speed पर चला सकते हैं इसके अंदर आपको एक turbo button में मिलता है जिसको दबाके आप इसको एक बार में ही full power पर चला सकते हैं दोस्तों इस hand blender के साथ आपको chopper, potato mesher, 500 ml का jar और एक whisker भी मिल जाता है इसको पर इनाल साब को देता है दो साल की warranty और दोस्तों अगर बात क आपको काफी heavy users के लिए एक hand blender चाहिए तो आप इसको consider कर सकते हैं और दोस्तों बात करें आज की वीडियो की तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही वीडियो में दिखाया है कि सभी hand blender के link आपको description box में मिल जाएंगे महाँ पे जाके आप इनके उपर कोई भी offers वगरा च चेक कर सकते हैं और अगर खरीदना चाहिए तो खरीद भी सकते हैं इससी तरह की kitchen related वीडियो को देखने के लिए हमारे चनल को subscribe करना ना भूले वीडियो ची लगी तो वीडियो को like भी करना ना भूले धन्यवाद दोस्तों